रेवाड़ी के गांव नांगलिया रणमोख स्थित विदेश मंत्रालय में कार्यरत कर्मचारी के घर चोरी हो गई। चोर घर से लाखों रुपए के गहने और कैश चुरा ले गए। पुलिस ने पीड़ित के परिवार की शिकायत पर चोरी का मामला दर्ज कर कार्रवाई शुरू कर दी है। वहीं दूसरी तरफ एक सीसीटीवी कैमरे में चोर गली में टहलते हुए नजर आ रहे हैं। गांव नांगलिया रणमोख निवासी सुमन देवी ने बताया कि उनके पति राजीव कुमार दिल्ली में विदेश मंत्रालय में कार्यरत हैं। वे पूरे परिवार के साथ दिल्ली में ही रहते हैं। उनका पैतृक घर गांव नांगलिया रणमोख में है, जहां उनका काफी सारा सामान रखा हुआ है। वे परिवार के साथ हर सप्ताह पैतृक घर पर आते हैं। इस बार जब वह घर आए तो घर के बाहर लगा हुआ ताला टूटा हुआ मिला। अंदर जाकर देखा तो सारा सामान इधर उधर बिखरा हुआ पड़ा था। घर से सोने की अंगूठी, झुमकी, चांदी, सूटकेस और पाँच हजार रुपये कैश भी गायब मिला। परिवार ने इसकी सूचना तुरंत पुलिस को दी। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने जांच के बाद मामला दर्ज कर लिया है। साथ ही आसपास के घरों में लगे सीसीटीवी कैमरे भी चेक किए गए तो एक घर में लगे कैमरे में चोर गली में टहलते हुए दिखाई दिए। चार चोरों में से एक के हाथ में लोहे की रॉड भी दिखाई दी। पुलिस ने फुटेज के आधार पर चोरों की तलाश शुरू कर दी है।